हेलो फ्रेंड्स, पिछली कुछ वीडियोस में हम लोगों ने देखा कि चंद्रगुप्त मौर्य ने 321 बीसी से 397 बीसी तक रूल किया। इसके बाद इनके बेटे बिंदुसार ने 297 बीसी से 272 बीसी तक रूल किया और बिंदुसार के बाद मौर्य वंश के सम्राट बने अशोक, जिन्होंने मगध में 268 बीसी से 232 बीसी तक रूल किया। बिंदुसार के रूल के दौरान अशोक उज्जैन के गवर्नर हुआ करते थे और तक्षशिला के गवर्नर थे इनके बड़े भाई सुशीम। जब तक्षशिला में रिवोल्ट हुआ तो सुशीम उसको संभाल नहीं पाए, तो ऐसे में तक्षशिला में रिवोल्ट को सप्रेस करने की जिम्मेदारी अशोक को दी गई थी। इसका मतलब राजा बनने से पहले ही ये Mauryan Empire की बड़ी जिम्मेदारियों को निभा रहे थे। बट यहाँ पर कुछ गड़बड़ है। आप देख सकते हैं कि बिंदुसार की डेथ 272 बीसी में हुई और इनकी डेथ के ऑलमोस्ट चार सालों के बाद इनके बेटे अशोक मगध के राजा बने। तो यहाँ पर क्वेश्चन ये है कि नेक्स्ट राजा चुने जाने में चार साल का समय क्यों लगा? तो इसका आंसर ये है कि बिंदुसार के बहुत सारे बेटे थे और बिंदुसार की डेथ के बाद उनके बेटों में एक सक्सेशन की वॉर शुरू हो गई थी, जिसमें बहुत खून खराबा हुआ और अंत में अशोक इस वॉर में विजय साबित हुए। सिलोनीज क्रॉनिकल्स, दीपवामसा और महावामसा में कहा गया है कि अशोक ने अपने निन्यानवे भाइयों को मारकर सत्ता हासिल की थी और कहा जाता है कि इन्होंने अपने सभी भाइयों को ख़त्म कर दिया था एक्सेप्ट इनके छोटे भाई तिस्सा। बट ये बात पूरी तरह से सच है या नहीं, ये नहीं कहा जा सकता, क्योंकि अशोका ने कुछ शिलालेखों में अपने भाइयों और रिश्तेदारों का जिक्र किया है। तो चलिए सबसे पहले ये देखते हैं कि अशोका ने जब राजपाट संभाला तो उस समय Mauryan Empire का टेरिटोरियल एक्सटेंट क्या था। तो हम देख सकते हैं कि अशोका जब मगध के राजा बने तो उस समय Mauryan Empire का जो नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर था वो अभी भी वही बाउंड्री थी जो कि चंद्रगुप्त मौर्य ने डिमार्केट की थी, यानी एरोकोसिया, एरिया और गिद्रोसिया, ये अभी भी Mauryan Empire के पार्ट थे। इसके अलावा सदर्न बाउंड्री वही थी जहाँ तक बिंदुसार ने Mauryan Empire को एक्सटेंड किया था। इसका मतलब चोलाज, पांड्याज, सत्यपुत्राज और केरल पुत्राज, जिन्हें चेराज भी कहा जाता है, ये किंगडम्स Mauryan Empire के नेबर्स थे सदर्न डायरेक्शन में। और अशोका के इंस्क्रिप्शंस में भी इन सदर्न मोस्ट किंगडम्स का जिक्र किया गया है एज बॉर्डर स्टेट्स। इसके अलावा कहा जाता है कि नेपाल भी Mauryan Empire के इन्फ्लुएंस में था और राजतरंगिनी के हिसाब से तो कश्मीर भी Mauryan Empire का ही पार्ट हुआ करता था। राजतरंगिनी एक मेट्रिकल लेजेंडरी है नॉर्थ वेस्टर्न इंडियन सबकॉन्टिनेंट की, पर्टिकुलरली कश्मीर की। मेट्रिकल का मतलब होता है पोइटिक और लीजेंडरी का मतलब होता है प्राचीन कथा। इसका मतलब राजतरंगिनी बेसिकली नॉर्थ वेस्टर्न और कश्मीर की प्राचीन कथा है जिसे पोइटिक फॉर्म में लिखा गया था कल्हान द्वारा और इसे संस्कृत में लिखा गया था।
तो आप देख सकते हैं कि सदर्न और नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट को छोड़कर अगर कोई पार्ट Mauryan Empire के इन्फ्लुएंस में नहीं था तो वो था कलिंग। कलिंग एक बहुत ही पावरफुल राज्य था और अशोक के रूल के दौरान जो एकमात्र वॉर लड़ी गई वो कलिंग के खिलाफ थी। ये वॉर अशोका के राजा बनने के आठ सालों के बाद यानी 260 बीसी में लड़ी गई और इस वॉर में अशोका विजयी रहे। बट कहा जाता है कि इस वॉर में एक लार्ज स्केल मसेकर हुआ था जिसकी वजह से अशोका का हृदय परिवर्तन हो गया और इस वॉर के बाद इन्होंने बुद्धिस्ट मॉन्क उपगुप्ता के इन्फ्लुएंस में बुद्धिज्म धर्म को अपना लिया। उपगुप्ता को मोगलीपुत तिस्सा भी कहा जाता है। बट कुछ स्कॉलर्स का मानना है कि अशोका तुरंत बुद्धिज्म में कन्वर्ट नहीं हुए थे, उनका ये कन्वर्जन ग्रेजुअल था, इमीडिएट नहीं। यानी ये पहले शाक्य उपासक बने, जिसका मतलब है कि ये पहले ले डिसाइपल बने और उसके कुछ सालों के बाद वो भिक्षु बने, यानी बुद्धिस्ट मॉन्क बने। बुद्धिज़्म का अशोका पर एक बहुत ही गहरा प्रभाव हुआ था। बुद्धिज़्म धर्म को अपनाने के बाद इन्होंने हंटिंग छोड़ दी थी और साथ ही साथ ये एक नॉन वॉयलेंस के बिलीवर बन गए थे। इन्होंने अब फिजिकल ऑक्यूपेशन और फिजिकल कॉन्क्वेस्ट की पॉलिसी को अबेंडन कर दिया था और बुद्धा के जीवन काल से जुड़ी हुई प्लेसेस को इन्होंने विजिट करना शुरू किया। इसके अलावा उन्होंने दूसरी कंट्रीज़ में बुद्धिज़्म को स्प्रेड करने के लिए अपने मिशंस भेजे। इनमें से एक मिशन इन्होंने श्रीलंका में बुद्धिज़्म को स्प्रेड करने के लिए भेजा, जहां पर इन्होंने अपने बेटे महेंद्र और अपनी बेटी संघमित्रा को भेजा था। इसी के साथ साथ इन्होंने पॉलिसी ऑफ धम्मा को भी डेवलप किया। धम्मा बेसिकली एक सेट ऑफ प्रिंसिपल्स हैं, या कहें कि एक कोड ऑफ कंडक्ट है जिसे अशोका ने डेवलप किया था ताकि उसके राज्य में रहने वाले लोग और Mauryan Empire में काम करने वाले ऑफिसर्स इन प्रिंसिपल्स को फॉलो कर सकें। यहाँ पर कई बार ये कंफ्यूजन होता है कि क्या ये set of principles basically Buddhism धर्म के प्रिंसिपल ही थे? तो इसका आंसर है नहीं। अशोका की जो पॉलिसी ऑफ धम्मा थी ये हिंदुइज्म या फिर बुद्धिज्म से इन्फ्लुएंस तो हो सकती है, लेकिन ये एग्जैक्टली रिलीजियस प्रिंसिपल्स नहीं थे। ये कुछ ऐसे प्रिंसिपल्स थे जिनके थ्रू राज्य में रहने वाले लोग एक बेहतर जीवन जी सकते थे, आपस में प्रेम से रह सकते थे। ये कोई नया रिलीजियस या फिर नई पॉलिटिकल फिलॉसफी नहीं थी। माना जाता था कि पॉलिसी ऑफ धम्मा अशोका का अपना इन्वेंशन था। तो चलिए देखते हैं कि अशोका की पॉलिसी ऑफ धम्मा आखिर थी क्या। तो अशोका की पॉलिसी ऑफ धम्मा को हम लोग सेवन पॉइंट्स में एक्सप्लेन कर सकते हैं। Point number one, service to father and mother, यानी अपनी माता पिता की देखभाल करना, अहिंसा यानी नॉन वायलेंस को फॉलो करना, अपने टीचर्स को आदर देना, अपने रिलेटिव्स के साथ अच्छा व्यवहार रखना, ये धम्मा का वन ऑफ द आइडियल्स था। इसके अलावा एनिमल्स की बलि को प्रोहिबिट करना, फेस्टिव गैदरिंग्स और एक्सपेंसिव और मीनिंगलेस सेरेमनीज और रिचुअल्स को अवॉइड करना भी धम्मा का वन ऑफ द आइडियल्स था। इसके अलावा अशोका की पॉलिसी ऑफ धम्मा का एक मेन उद्देश्य ये भी था कि ये एक वेलफेयर स्टेट को इस्टेब्लिश करें।
Through efficient organisation of administration and through system of Dhamma yatras. Dhamma yatra यानी पिलग्रिमेज को विजिट करना। इसके अलावा इन्होंने अपनी पॉलिसी ऑफ धम्मा में ये भी कहा कि मालिक को अपने नौकर के साथ और गवर्नमेंट ऑफिशियल्स को प्रिजनर्स के साथ अच्छा व्यवहार करना चाहिए। जानवरों के साथ भी थोड़ा कंसिडरेट होना चाहिए और नॉन वायलेंस को प्रैक्टिस करना चाहिए और साथ ही साथ ब्राह्मण्स के साथ एक कर्टियस रिलेशन बनाना चाहिए और उनको भी लिबरली ट्रीट करना चाहिए। और फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन से रिलीजियस सेक्ट को मानते हो, पर जिस भी रिलीजियस सेक्ट को मानते हो दूसरे धर्मों के साथ भी आपको टॉलरेंस प्रैक्टिस करना चाहिए। और सबसे बड़ी बात, इन्होंने अपनी पॉलिसी ऑफ धम्मा में ये भी क्लियर कर दिया कि अब ये दूसरे देशों को वॉर से नहीं बल्कि धम्मा से विजय करेंगे। अशोका चाहते थे कि इनके ये प्रिंसिपल्स इनके राज्य में रहने वाले सभी लोगों तक पहुँचें और उनके एडमिनिस्ट्रेशन में काम करने वाले सभी अधिकारी भी इन बातों को फॉलो करें, और इसीलिए उन्होंने ये सभी प्रिंसिपल्स बड़े-बड़े पत्थरों पर लिखवा दिए। पत्थरों पर लिखे इन इंस्क्रिप्शंस को रॉक एडिक्ट्स कहा जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग अशोका के इन रॉक एडिक्ट्स को डिटेल में कवर करेंगे। इंडिया की हिस्ट्री और इंडियन पॉलिटी को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much for watching this video.